हेलो फ्रेंड्स, तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा था कि पेड्रो और ब्रुक ने अपना प्लान शुरू कर दिया था। आइए अब शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है चॉपर और कैरेट के साथ, जहां पर ये दोनों हर मिरर में झांक रहे होते हैं कि सांजी कहां मिल जाए या फिर लूफी हमें कहां मिल सकता है, लेकिन इन्हें वो नहीं मिल रहा होता है। अब ये ऐसा क्यों कर पा रहे होते हैं? क्योंकि इन्होंने डीजल और ब्रूली की मार लगा दी होती है और ब्रूली को अपना बंदी बना लिया होता है। तो अब ये लोग किसी भी मिरर में झांक सकते हैं। तो अब इनके सामने जो प्रॉब्लम होती है वो ये होती है कि हम वो वाला मिरर ढूंढें जो कि होल केक से कनेक्टेड हो। तो अब ये लोग उसे ढूंढना शुरू कर देते हैं। इसके बाद हमें लूफी दिखाया जाता है जो कि अपने हाथों को अपनी बॉडी में लपेट लेता है और उन्हें वो तोड़ने की कोशिश करता है। जब नामी लूफी को ऐसा करते हुए देखती है तो वो डर जाती है और वो बोलती है कि लूफी ऐसा मत करो, तुम्हारे हाथ टूट जाएंगे। लूफी बोलता है कि यहां पे मरने से बढ़िया तो ये है कि मैं अपने हाथ तोड़ लूं और फिर इन्हें मजा चखाऊं। लेकिन नामी को डर लग रहा होता है क्योंकि लूफी अगर अपने हाथ तोड़ लेगा तो ये सही नहीं है। और आप लोग जैसा जानते भी हो कि अगर आप एक रबड़ को एक लिमिट से ज्यादा खींचोगे तो वो रबड़ जो होती है वो टूटने लगती है। तो वही हाल लूफी के साथ भी हो रहा होता है, उसके हाथ अब चटकने लगते हैं और उनमें से खून निकल रहा होता है। इसके बाद हमें ब्रुक दिखाया जाता है जो कि रोड टू पॉनीग्लिफ के पास खड़ा होता है और फिर वहां पर आती है बिग मॉम जो कि ब्रुक से बोलती है तुम यहां पर क्या कर रहे हो। ब्रुक बोलता है कि जैसा तुम देख सकती हो मैं इस पॉनीग्लिफ का कॉपी लेना चाहता हूं। बिग मॉम बोलती है तुम्हें लगता है तुम ले पाओगे, और अगर तुम ले भी लेते हो तो तुम्हें लगता है कि तुम यहां से भाग पाओगे। ब्रुक बोलता है कि मुझे लगता तो नहीं है। और अब ब्रुक और बिग मॉम आमने सामने होते हैं, जहां पर बिग मॉम बोलती है तुम तो बड़े रिलैक्स नजर आ रहे हो। ब्रुक बोलता है मैं और कर क्या सकता हूं, एक एम्परर का सामना कर रहा हूं, मैं नर्वस तो नहीं हो सकता हूं। बिग मॉम बोलती है तो तुम मुझसे लड़ना चाहते हो। वो बोलता है कि बिल्कुल मैं तुमसे लड़ना चाहता हूं क्योंकि मेरा मिशन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। बिग मॉम बोलती है तुम्हें लगता है कि तुम मुझे हरा सकते हो? वो बोलता है कि नहीं लगता है, लेकिन हाँ मेरी जिंदगी दांव पर लगी है। जिसके बाद जीएस, प्रोमेथियस और जो नेपोलियन होता है ये मैदान में आ जाते हैं। इसके बाद हमें तमागो दिखाया जाता है जिसकी बाउंटी है 439 मिलियन बेरीज। फिर हमें पेड्रो दिखाया जाता है जिसकी बाउंटी है 382 मिलियन बेरीज और ये दोनों आमने सामने होते हैं।
जहां पर तमागो बोलता है कि पेद्रो हार मान लो और अपने आप को हमारे हवाले कर दो, लेकिन पेद्रो हार मानने को तैयार नहीं होता है और इन दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। जहां पर तमागो पेद्रो के ऊपर भारी पड़ रहा होता है, लेकिन पेद्रो बोलता है कि आज मैं तुमसे अपने मरे हुए दोस्त का बदला लेके रहूंगा। इसके बाद बैक स्टोरी शुरू होती है जहां पर पेद्रो और उसका दोस्त जैपो ये दोनों Whole Cake Island में आते हैं पोनीग्लिफ को चुराने के लिए। यहां पर इनकी मुलाकात हो जाती है पैकॉम से। पैकॉम बोलता है कि भैया आप दोनों यहां पर क्या कर रहे हो? तो ये दोनों बोलते हैं कि तुम ना ही जानो तो बढ़िया है। फिर पेद्रो और जैपो वहां पहुंच जाते हैं जहां पर रोड टू पोनीग्लिफ रखी होती है, लेकिन वहां पर इनका सामना हो जाता है तमागो से। तमागो बोलता है कि मैं तुम्हें उन्हें चुराने नहीं दूंगा। पेद्रो बोलता है कि मैं तो यहां से उसे लेके ही जाऊंगा, नहीं तो मेरी पूरी ट्रिप, पूरी मेहनत सब बेकार हो जाएगी। पेद्रो ताकतवर होता है तो वो बहुत आराम से मसल देता है तमागो को और वो उसकी एक आंख फोड़ देता है। इसके बाद मैदान में आ जाती है बिग मॉम, जो कि जैपो और पेद्रो को पकड़ लेती है। इसके बाद बिग मॉम जैपो और पेद्रो से बोलती है कि तुम मेरे आइलैंड में आए, मेरा ही सामान चुराने की कोशिश कर रहे थे, ऊपर से मेरे साथी को घायल कर दिया, तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। तो जैपो को कीमत चुकानी पड़ती है अपनी जान देकर। जैपो की जिंदगी से वो सौ साल निकाल लेती है बिग मॉम। इसके बाद बारी आती है पेद्रो की, तो पेद्रो को अपनी जिंदगी से सत्तर साल देने होते हैं, जिसके बाद पैकॉम रोता है, गिड़गिड़ाता है, रहम की भीख मांगता है। तो बिग मॉम पेद्रो के लिए थोड़ी सी सजा कम कर देती है। वो बोलती है कि ठीक है, मैं तुम्हारे भाई के अंदर से साठ साल निकाल लूंगी। लेकिन पेद्रो अपनी एक आंख फोड़ देता है, जिसके बाद बिग मॉम ये देख के थोड़ी सी खुश होती है और वो उसके पचास साल उसकी जिंदगी से निकाल लेती है, बाकी बख्श देती है। और अब हमें फिर दोबारा बैटल दिखाई जाती है जहां पर तमागो पेद्रो के ऊपर भारी पड़ता है और वो उससे बोलता है कि ये वही आइलैंड है जहां पर तुम्हारा दोस्त मारा गया था और तुम्हारी जिंदगी से पचास साल निकाल लिए गए थे, हार मान लो। पेद्रो बोलता है कि मैं हार नहीं मान सकता हूं, मुझे मुगीवारा पायरेट्स के ऊपर भरोसा है, उन्होंने मेरी कंट्री को बचाया है, उनका कर्ज मैंने अभी तक नहीं चुकाया है, तो मैं यहां पर नहीं मर सकता हूं। दूसरी चीज, मुझे यकीन है कि वो लोग एक दिन इस दुनिया को बदल देंगे। इसके बाद पेद्रो जोश में आता है, हमला करता है और वो तमागो को मसल देता है। जब वो तमागो को मसलता है तो उसका अंडा फूट जाता है। लूफी फिर दोबारा अपने हाथों को अपने शरीर पर लपेटता है और उन्हें तोड़ने की कोशिश करता है। अब लूफी के हाथ पहले से और ज्यादा पतले हो चुके होते हैं, तो नामी की नजर जब हाथों पे पड़ती है तो नामी बोलती है कि लूफी रुक जाओ, ऐसे तो तुम अपने हाथों को तोड़ लोगे। लूफी बोलता है नामी सुनो, यहां पर हमारी कोई भी मदद नहीं करने वाला है, और हां अगर हम किसी का इंतजार करते हैं तो शायद सब कुछ हम अपना खो बैठेंगे। बिग मॉम क्या पता हमें मार दे और मैं ऐसे बिल्कुल भी नहीं मरना चाहता हूं। और वो फिर दोबारा अपने हाथों को तोड़ने की कोशिश करने लगता है। इसके बाद हमें सांजी दिखाया जाता है जिसने पुडिंग के लिए खाना बनाया होता है, बकेट में संतरे रखता है, जूस रखता है और वो निकल पड़ता है पुडिंग से मिलने के लिए। अब वो पुडिंग के कमरे के पास पहुंच जाता है तो गेट बोलती है कि तुम कहां जा रहे हो? सांजी बोलता है कि मैं पुडिंग से मिलने जा रहा हूं, मुझे तुमने पहले भी जाने दिया था तो मुझे अभी भी जाने दो। गेट बोलती है कि नहीं, तुम अंदर नहीं जा सकते हो क्योंकि पुडिंग कुछ कर रही है। सांजी बोलता है कि प्लीज मुझे अंदर जाने दो। वो मना कर देती है कि नहीं, तुम अंदर नहीं जा सकते हो। तो सांजी बोलते हैं कि ठीक है, अच्छा मैंने पुडिंग के लिए खाना बनाया है तो ये खाना तुम पुडिंग को दे दो। वो बोलती है कि नहीं, पुडिंग कुछ भी नहीं खाएगी। इसके बाद सांजी वहां से चला जाता है। सांजी फिर दिमाग चलाता है कि यार उसके कमरे में एक खिड़की भी है, चलो मैं खिड़की से जाकर मिलता हूं पुडिंग से। और वो अपने ही ख्यालों में खो जाता है कि पुडिंग पक्का कपड़े बदल रही होगी, वैसे मुझे देखना नहीं चाहिए लेकिन <laughs> मैं उसका पति बनने वाला हूं तो ठीक है, माफ कर देंगे लोग मुझे। सांजी जब खिड़की से झांकता है तो उसकी नजर पड़ती है राजू के ऊपर और फिर उसकी नजर जाती है पुडिंग के ऊपर जिसकी दो आंखें नहीं तीन आंखें हैं। पुडिंग को देखकर वो एकदम आश्चर्यचकित रह जाता है। इसके बाद जो पुडिंग होती है वो राजू से बोलती है, तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे बेवकूफ भाई से शादी करूंगी? तुम्हारा भाई मेरी बहुत ही केयर करता है लेकिन मुझे उससे चिढ़न होती है। मैं किसी को भी बेवकूफ बना सकती हूं, मैंने मुगीवारा तक को बेवकूफ बना दिया था। इसके बाद हमें स्ट्रॉ हैट लूफी दिखाया जाता है जो कि अपने हाथों को तोड़ने की कोशिश करता है क्योंकि उसे पता पड़ जाता है कि सांजी की जान खतरे में है। क्योंकि जब पुडिंग नामी और लूफी से मिलती है तो वो उन्हें बताती है कि सांजी मुझसे शादी करना चाहता है लेकिन मैं उससे शादी नहीं करने वाली हूं क्योंकि वो मेरे ही हाथों मारा जाएगा। और तुम चिंता मत लो, तुम दोनों भी नहीं बचोगे, ना ही तुम्हारे साथी बचेंगे, तुम सब यहां पर मारे जाओगे। लूफी बोलता है सांजी ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, पुडिंग तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। इसके बाद हमें पुडिंग दिखाई जाती है, राइजू दिखाई जाती है, राइजू के पैरों से खून निकल रहा होता है। और फिर पुडिंग राइजू से बोलती है कि तुम्हें पता है ममा तुम लोगों से शादी नहीं करना चाहती है, वो बस तुम्हारे जो क्लोन वाली आर्मी है उसको लेना चाहती है और जर्मा की टैक लेना चाहती है। ममा ये भी जानती है कि अगर वो तुमसे सीधा सीधा मांगेंगी तो तुम देने से मना कर दोगे, वैसे भी तुम मम्मा की टेरिटरी में हो और कल तुम सब लोग यहां पर मारे जाओगे। ये सुनकर सांजी को बुरा लगता है। इसके बाद पुडिंग अपना वेपन दिखाती है जिसका नाम होता है point three six calibre walker percussion pistol. ये पिस्टल उन लोगों के लिए बनाई गई है जो कि शील्ड का इस्तेमाल करते हैं या फिर शील्ड के पीछे छुपते हैं। कुल मिलाकर ऐसा मानो जिनकी बॉडी लोहा लाट बनी होती है, जैसे कि जर्मा के लोग हैं, इनकी बॉडी सुपर ह्यूमन वाली है तो टाइटन पे छोटी मोटी बंदूकें काम नहीं करती हैं, लेकिन ये पिस्टल काम करेगी इनके ऊपर और राइजू को इसने ऐसी ही गोली मारी है। फिर पुडिंग बोलती है कि जब सांजी और मेरी कल शादी होगी मैं अपना तमंचा उसके माथे पे तान दूंगी तो उसकी शकल देखने वाली होगी। वहां पर वो एक जेली और कारपेट भी होते हैं, वो हंस रहे होते हैं, ये लोग मिलके सांजी का मजाक उड़ा रहे होते हैं। सांजी सारी बातें सुन रहा होता है। पुडिंग बोलती है कि सांजी कितना बेवकूफ है, मेरे पास आया और कहने लगा कि तेरह साल पहले उसकी जिंदगी कितनी बेकार थी, लोग उसे फेलियर बुलाते थे, फिर मैं वहां से भाग गया, एडवेंचर किया, मजा आया, लेकिन यहां पर आके मेरा पूरा एडवेंचर खत्म हो गया है। कितना बेवकूफ इंसान है और मैंने भी कितना अच्छा पागल बनाया उसे, बस थोड़े से आंसू बहाए और वो मेरे प्यार में पागल हो गया। सांजी ये सुन रहा होता है। सांजी अपनी सिगरेट जलाने की कोशिश करता है लेकिन सिगरेट नहीं जलती है, उसके आंखों में आंसू होते हैं और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।